हेलो एवरीवन, आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि आप samsung account कैसे क्रिएट कर सकते हैं। तो आप कोई भी सैमसंग का प्रोडक्ट यूज़ करना चाहते हैं, जैसे आप टीवी यूज़ करना चाहते हैं सैमसंग, तो उसमें आपको samsung account की ज़रूरत पड़ती है, या फिर आप फ़ोन यूज़ करते हैं तो आपको वहाँ पे भी आपको samsung account की ज़रूरत पड़ती है। तो मैं आज इसी को बताने जा रहा हूँ कि आप samsung account कैसे क्रिएट कर सकते हैं और कहाँ पे क्रिएट करेंगे। तो पहले जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ वो हम आपको बताने जा रहे हैं कि आप वेबसाइट पे कैसे क्रिएट करें। ये ये चीज़ें आप फ़ोन पे भी कर सकते हैं और लैपटॉप के ऊपर भी कर सकते हैं, तो दोनों का प्रोसेस सेम है। तो पहले क्या करनी है, आपको गूगल ओपन कर लें, आप क्रोम में जा कर के आप गूगल ओपन कर लें, या तो फ़ोन पे ओपन करें या फिर आप लैपटॉप पे ओपन करें, दोनों का प्रोसेस सेम है। तो हमने यहाँ पे गूगल ओपन कर लिया। यहाँ पे आप सर्च करें samsung account, आप सर्च कर लें। यहाँ पे आप देख सकते हैं samsung account आ चुका है। अब यहाँ पे देख रहे हैं ये samsung account, इस पे को आप क्लिक कर लें। सेम प्रोसेस है लैपटॉप और फ़ोन के लिए दोनों। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे आपको दिख रहा है क्या कि साइन इन। अगर आप पहले से यूज़र हैं, आपके पास पहले से अकाउंट है सैमसंग का, तो साइन इन पे जाएं। अगर आप फर्स्ट टाइम आप न्यू यूज़र हैं तो आप Create Account पे जाएं। तो यहाँ पे आप जाएं, तो यहाँ पे आप देख रहे हैं, यहाँ पे जो भी आपको टर्म्स एंड कंडीशंस आप सबको मांग रहा है, ये सभी को एग्री कर ले आप। अब यहाँ पे देख रहे हैं, यहाँ पे आपको ईमेल आईडी मांग रहा है। सो यहाँ पे आप क्रिएट कर सकते हैं, या फिर आप अपना ईमेल आईडी के थ्रू क्रिएट कर सकते हैं, या फिर आप अपना फ़ोन नंबर यूज़ करके क्रिएट कर सकते हैं। दोनों ही ऑप्शन है। सो अगर ईमेल आईडी यूज़ करना चाहते हैं तो अभी ईमेल आईडी के लिए है, अगर आप फ़ोन नंबर से यूज़ करना चाहते हैं तो फ़ोन नंबर पर क्लिक करके कर लें। मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि आप फ़ोन नंबर ना यूज़ करें, आप ईमेल आईडी ही यूज़ करें, आपके लिए बेहतर होगा। तो ईमेल आईडी में हमने यहाँ पे अपना हम ईमेल आईडी दे देते हैं यहाँ पे। तो आपके पास भी जीमेल अकाउंट होगा जो आप गूगल में यूज़ करते हैं, जीमेल में, उसको आप यूज़ कर लें यहाँ पे, उसे वाले आईडी को आप यहाँ पे डाल लें। तो ये हमने यहाँ पे पुट कर दिया। अभी यहाँ पे पासवर्ड, तो पासवर्ड जो देख रहे हैं यहाँ पे मिनिमम एट आठ करेक्टर का होना चाहिए। सो यहाँ पे मिक्स होना चाहिए, यहाँ पे आपको लेटर्स भी होने चाहिए, नंबर्स भी होने चाहिए और सिंबल भी होनी चाहिए। तो ये सब मिक्स्ड पासवर्ड होनी चाहिए। तो आप उसी टाइप से आप पासवर्ड यहाँ पे रखें।
तो यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ हमें सेलेक्ट कर लेनी है। मैं डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट कर लिया, आप भी कुछ भी कर सकते हैं यहाँ पे। इसके बाद आप क्या करें, नेक्स्ट कर लें। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आपके पास जो है यहाँ पे दिखा रहा है कि वेरीफाई योर अकाउंट। तो आपको क्या करनी है, आपको अपने जीमेल अकाउंट पे जानी है, वो इस वाले जीमेल आईडी पे, और वहाँ पे आपको एक लिंक गया होगा, उस लिंक पे एक वेरिफिकेशन कोड होगा, उस कोड को आप यहाँ पे क्या करें, डाल दें। तो हम देखते हैं यहाँ पे कि हमारे पास वेरिफिकेशन कोड आया है कि नहीं। तो यहाँ पे देख सकते हैं वेरिफिकेशन जो कोड है वो आ चुका है। हम इस कोड को क्या करनी है, डाल देनी है यहाँ पे वेरीफाई करने के लिए। अभी इसे हमने यहाँ पे डाल दिया, पेस्ट कर दिया और इसको नेक्स्ट कर लेते हैं। तो आप देख सकते हैं जो samsung account है ये क्या हो गया, ये क्रिएट हो चुका है, ये डन हो गया। तो इस तरीके से आप क्या कर सकते हैं, आप यहाँ पे samsung account क्रिएट कर सकते हैं। तो आई बिलीव कि आपको ये समझने में काफ़ी आसान हुई होगी। तो इसी अकाउंट को आपको क्या करनी है, अभी आप अपने फ़ोन पर जाएं या टीवी में जाएं और वहाँ पे अगर फ़ोन पे आप यूज़ करना चाहते हैं, स्मार्ट थिंग यूज़ करना चाहते हैं तो वहाँ पे इस आईडी को दे करके लॉगिन करें। अगर आप टीवी पे samsung tv में इसको यूज़ करना चाहते हैं तो samsung tv में आप इसको दे करके लॉगिन कर सकते हैं, जिससे कि आप voicecommand या बाकी के फीचर्स यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ तो अभी मैंने आपको बताया कि आप लैपटॉप पे या फिर मोबाइल पे आप कैसे samsung account क्रिएट कर सकते हैं, तो ये मैंने बता दिया। अभी इसको हमें samsung tv में कैसे हम यूज़ करें इसको, इसको तो आप सेटिंग में जाएं, सेटिंग में जाने के बाद आप जाएं यहाँ पे जनरल, जनरल में जाने के बाद जाएं सिस्टम मैनेजर, samsung account. तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि मेरा जो पहले से अकाउंट लॉगिन है तो यहाँ पे दिखा रहा है। तो अभी जो अकाउंट क्रिएट किया हमने उससे साइन इन कर सक-, कर सकते हैं आप यहाँ पे। तो उसको साइन इन करने के लिए साइन इन पे जाएं और यहाँ पे आप आईडी डाल दें। तो अभी हमने यहाँ पे अपना आईडी, ईमेल आईडी दे दिया। यहाँ पे samsung account का भी पासवर्ड हमें दे देनी है। तो हमने पासवर्ड भी दे दिया। यहाँ पे साइन इन का ऑप्शन है, सो साइन इन है। अगर पासवर्ड आप रीसेट करना चाहते हैं तो आप रीसेट के ऊपर जाकर रीसेट कर लें। अगर आप पासवर्ड भूल गए हैं तो, तो हम यहाँ पे साइन इन कर लेते हैं।
तो आपने देखा कि ये जो है इस तरीके से यहाँ पे ये साइन इन हो चुका है। अभी अकाउंट में ये voicecommand के ऊपर आप टेस्ट करना चाहें तो कर सकते हैं या फिर आप इसको आगे बढ़ सकते हैं। तो आप देख सकते हैं कि जो साइन इन था वो सक्सेसफुल हो चुका है। तो अभी ये टीवी में आपका साइन इन हो गया। अभी वापस आप चेक कर लें जा कर के, तो आप जनरल पे जाएं, सिस्टम मैनेजर, samsung account. अब यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे जो जिस आईडी के साथ लॉग्ड इन है वो यहाँ पे शो कर रहा है। तो यहाँ पे आप इस तरीके से samsung account को आप यूज़ कर सकते हैं samsung tv में। तो I believe कि आपको samsung account कैसे बनाया जाता है और कैसे यूज़ किया जाता है ये समझ में आ गई होगी। तो आज की वीडियो में इतना ही। Thank you so much.